Hey guys, welcome back my YouTube channel. दोस्तों, आज की इस video me ham janenge कि हम किसी के status को देख कैसे देख लें और उसे पता भी नहीं चले कि मैंने उसका status देखा या नहीं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आप किसी की फ्रेंड का status देख ले और उसे पता भी नहीं चले कि आपने उसका status देखा या नहीं, तो आप video को लास्ट तक देखते रहिए। मैंने बहुत ही कम समय में आपको सटीक तरीका बताया हुआ है जिससे आप किसी भी फ्रेंड के status को देख देख पाएंगे और उसे पता भी नहीं चलेगा आपने status देखा है या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आप किसी के status को देख ले और उसे पता भी नहीं चले तो सिंपली आपको WhatsApp पे जाना होगा। WhatsApp पे जाने के बाद यहाँ हमारा WhatsApp खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ कॉर्नर पे थ्री डॉट पे प्रेस करना है। प्रेस करते ही बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो सिंपली हमें सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद हमारे यहाँ बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जैसे account, chat, notification, storage and data, help, invite a friend. तो सिंपली हमें अकाउंट में चले जाना है। अकाउंट में जाने के बाद यहाँ पे हमें छः ऑप्शन देखने को मिलेंगे: privacy, security, two step verification, change number, request account information, delete my account. तो सिंपली हमें प्राइवेसी में चले जाना है। तो प्राइवेसी में जाने के बाद यहाँ पे हमें रीड रेसिप्ट्स देखने को मिल रहा है, तो इसे ऑन कर देंगे। इसे ऑन करने के बाद आप किसी के status को भी देखेंगे तो उसे पता नहीं चलेगा आपने उसे उसका status देखा या नहीं। लेकिन इसके अलावा एक और इसका कारण है कि अगर आप इसे इनेबल कर देते हैं तो आपने जो status डाला होगा उसे भी आप नहीं देख सकते हैं, जो आपका status कितने लोगों ने देखा। तो आप इस अपनी ज़रूरत के हिसाब से जब चाहें इसे इनेबल कर सकते हैं और जब चाहे इसे डिसेबल कर सकते हैं। अगर आपको video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं आगे आपको कौन सी टॉपिक पे video चाहिए। मिलते हैं नई एक अगली video में, तब तक के लिए बाय।